IGNOU ने जुलाई 2023 सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन स्टार्ट कर दिया है और आज मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं आप नेक्स्ट ईयर या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए ऑनलाइन री रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन से लेकर के प्रिंट आउट तक का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखिए ताकि री रजिस्ट्रेशन करते समय आपसे कोई भी गलती ना हो। और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। री रजिस्ट्रेशन करने के लिए सबसे पहले आपको हमारी वेबसाइट पर आना होगा और यहाँ पर आएंगे तो आप नीचे करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा री रजिस्ट्रेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे फिर ये पोस्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर री रजिस्ट्रेशन के बारे में सब कुछ हिंदी में लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ सकते हैं। साथ ही में अगर आपको ये नहीं पता है कि आप जुलाई 2023 सेशन के लिए री रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं, तो उसके लिए यहाँ पर एक वीडियो दिया हुआ है, इसको आप देख सकते हैं और आप एलिजिबिलिटी के बारे में पता लगा सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको एक और लिंक मिल जाएगा जुलाई 2023 Re-Registration Link, इस पर आप क्लिक करेंगे फिर ये IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा जहां से आपको री रजिस्ट्रेशन करना होता है। री रजिस्ट्रेशन जो है 8 मई को स्टार्ट किया गया है जुलाई 2023 सेशन के लिए और लास्ट डेट है 15 जून 2023 विदाउट लेट फीस चार्ज के। तो आप कोशिश कीजिएगा कि आप जो है 15 जून से पहले ही री रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर बाद में आपको एक्स्ट्रा फीस देना पड़ेगा। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस बताए गए हैं, तो इसको आप तसल्ली पूर्वक पढ़ सकते हैं। बाकी वीडियो में मैं आपको अभी आगे गाइड भी करने वाला हूँ। यहाँ पर आपको एक डिक्लेरेशन मिलता है, इसको आप टिक करेंगे और यहाँ प्रोसीड फॉर री रजिस्ट्रेशन इस पर आप क्लिक करेंगे फिर ये पेज ओपन हो जाएगा स्टूडेंट पोर्टल। यहाँ पर पहले क्या होता है कि आपको एक न्यू रजिस्ट्रेशन करना होता है और पासवर्ड सेट करना होता है। अगर आपने यहाँ पर पहले ही अकाउंट बना रखा है और पासवर्ड को सेट कर रखा है तो यहाँ से आप अपने अकाउंट पे लॉगिन करेंगे। अगर अकाउंट नहीं बना हुआ है तो यहाँ आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे फिर ये स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। पहले आपको ये बताना है कि आपका प्रोग्राम कोड क्या है, जो भी है वो आप यहाँ पर डालेंगे। जैसे कि एम एच है तो यहाँ पर आप डालेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। फिर आपका जो भी IGNOU में नाम है जो आपके आईडी कार्ड पर लिखा हुआ है वो आप यहाँ पर डालेंगे और जो आपका इनरोलमेंट नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे। एक वेरिफिकेशन कोड यहाँ पर लिखा हुआ आएगा, सेम टू सेम आप उसे यहाँ पर लिखेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। अगर वेरिफिकेशन कोड समझ में नहीं आता है तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये चेंज हो जाएगा। उसके बाद जो भी आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है या फिर ईमेल आईडी है उस पर एक ओटीपी जाएगा, दोनों में से कोई भी ओटीपी आप यहाँ पर डालेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे फिर ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करना होगा, कोई भी पासवर्ड आप यहाँ पर डाल सकते हैं। जो पासवर्ड आप यहाँ पर डालेंगे वही पासवर्ड को आपको यहाँ पर डालना होगा और फिर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो फिर ऐसा पेज आ जाएगा, you can log in now, यानी कि आपका अकाउंट बन चुका है और पासवर्ड सेट हो चुका है।
अब आप अपने अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं। अकाउंट में लॉगिन करने के लिए जो आपका इनरोलमेंट नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे और जो पासवर्ड आपने अभी बनाया है वो आप यहाँ पर डालेंगे। वेरिफिकेशन कोड जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर लिखेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अकाउंट में लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिख जाएगा। यहाँ पर आपका जो भी प्रोग्राम रहता है वो आपको बता दिया जाता है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा क्लिक here का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करना होगा और फिर ऐसा पेज ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आपको बता दिया जाता है कि IGNOU ने जुलाई 2023 सेशन के लिए जो री रजिस्ट्रेशन है स्टार्ट कर रखा है। आप जिस भी ईयर या फिर सेमेस्टर का री रजिस्ट्रेशन करने के लिए एलिजिबल रहते हैं वो यहाँ पर आपको बता दिया जाता है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा click here to select your course, इस पर आप क्लिक करेंगे री रजिस्ट्रेशन करने के लिए और उसके बाद ऐसा पेज ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर कुछ चीजों को मैंने ब्लर कर दिया है, आपको नहीं दिखाया है क्योंकि ये पर्सनल डिटेल्स है किसी का। सबसे पहले यहाँ पर आपको बुक सेलेक्ट करने का ऑप्शन बताया जाता है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए जाते हैं। अगर आप यहाँ पर पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो ऐसे में क्या होगा कि आपको पीडीएफ फॉर्मेट का बुक दिया जाएगा डिजिटल रूप में, जो कि आपको ई ज्ञान कोश वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा। अगर आप यहाँ पर पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपको फीस में इंस्टेंटली ही 15% का डिस्काउंट दिया जाएगा। और वहीं यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो ऐसे में क्या होगा कि जो प्रिंटेड स्टडी मटेरियल है ये आपको दिया जाएगा, जो कि बाई पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाएगा। तो आप देख लेना कि आपको पीडीएफ फॉर्मेट का बुक चाहिए, पीडीएफ वाला चाहिए तो पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और हार्ड कॉपी में बुक चाहिए तो आप दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि मुझे बुक चाहिए तो यहाँ पर मैंने दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है। और आप में से कुछ बच्चे ये पूछते हैं कि क्या हम यहाँ पर बुक का मीडियम चेंज कर सकते हैं, तो इसका आंसर है नहीं। आपका प्रोग्राम जिस भी लैंग्वेज में आपको ऑफर किया गया है, अगर हिंदी में किया गया है तो सभी बुक आपको हिंदी मीडियम में ही दिया जाएगा, सिवाय लैंग्वेज के सब्जेक्ट को छोड़ करके। और प्रोग्राम इंग्लिश मीडियम में है तो सभी बुक्स आपको इंग्लिश मीडियम में ही दिया जाएगा। इसके अलावा क्या है कि जो भी एससी या फिर एसटी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं तो यहाँ पर आपको एक नया ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको आप समझिए। यहाँ पर बुक के ऑप्शन के बाद आपको ये मिल जाएगा student employment and scholarship detail. तो यहाँ पर आपसे कुछ सवाल पूछे जाते हैं। ध्यान रखिए, जब आपने एडमिशन लिया था और अगर उस समय आपका फीस नहीं लगा था तो अभी भी आपका फीस नहीं लगेगा। इसके लिए आपका प्रोग्राम कोड जो है B S G, B com जी या फिर बी एस सी जी होना चाहिए, क्योंकि ये तीन प्रोग्राम में ही आपको एडमिशन फीस और री रजिस्ट्रेशन फीस में छूट दिया जाता है। पहले यहाँ पर आपका कैटेगरी आ जाएगा एससी या फिर एसटी, और फिर यहाँ पर आपसे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस पूछा जाता है, तो यहाँ पर आप अनएम्प्लॉयड या फिर एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर सकते हैं। और फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आपने किसी भी सोर्स या फिर एजेंसी से स्कॉलरशिप प्राप्त किया है या फिर नहीं, जिसका आंसर आपको यस या नो में देना होगा। फिर यहाँ पर आपसे तीसरे नंबर पर पूछा जाएगा कि क्या आप आपका ये जो प्रोग्राम है इसमें फीस में छूट प्राप्त करना चाहते हैं या फिर नहीं। अगर आपको फीस में छूट प्राप्त चाहिए तो आपको येस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर जो भी आप डिटेल देंगे, तीन डिटेल, इसके अकॉर्डिंग आपको बताया जाएगा कि आप फीस में छूट प्राप्त करने के लिए एलिजिबल है या फिर नहीं। तो यहाँ पर आपको येस का ऑप्शन आ जाएगा। येस का ऑप्शन आ जाता है तो इसका मतलब यह है कि आपको फीस नहीं देना होगा। बेसिकली अगर आपको एडमिशन फीस और री रजिस्ट्रेशन फीस में छूट चाहिए तो यहाँ पर आपको अनएम्प्लॉयड, यहाँ पर नो और यहाँ पर येस सेलेक्ट करना होगा। फिर जो फीस है री रजिस्ट्रेशन का वो आपको नहीं देना होगा, आपका री रजिस्ट्रेशन फ्री में ही हो जाएगा। और फिर यहाँ पर आपको सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए बताया जाता है। तो यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर कई तरीके से बताया जा सकता है। सबसे पहले अगर आपका सभी सब्जेक्ट कंपलसरी रहता है तो यहाँ पर आपको कोई भी सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, ये अपने आप ही आपको सेलेक्ट करके दे दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं इनका पूरा ही सब्जेक्ट जो है कंपलसरी है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट को सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दिया गया है। इसके अलावा क्या है कि आप में से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जिन्हें यहाँ पर सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा, जैसे कि स्किल इनहेंसमेंट सब्जेक्ट या फिर कोई ऑप्शनल सब्जेक्ट रहता है, तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। तो अगर आपके यहाँ पर पोर्टल पर सब्जेक्ट सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिया जाता है तो सब्जेक्ट को आप तसल्ली पूर्वक ध्यान से सोच विचार करके सेलेक्ट करना, क्योंकि जो आपका सीबीसीएस वाला प्रोग्राम है जैसे कि बीएसजी, बीकॉम जी, बीएससी जी और बीए के जितने भी ऑनर्स के प्रोग्राम है, इसमें अगर आप एक बार सब्जेक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं तो फिर आपका सब्जेक्ट चेंज नहीं होगा। तो सब्जेक्ट सेलेक्ट करते समय पहले आप क्या करना कि जो भी आपका प्रोग्राम गाइड है उसको आप देख लेना, सब्जेक्ट के बारे में आप पता लगा लेना कि वो सब्जेक्ट आपके लिए आसान है या फिर मुश्किल है, या फिर जो आपका पसंदीदा सब्जेक्ट है अगर यहाँ पर ऑप्शन में दिए जाते हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। और आप में से कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जैसे कि एमबीए प्रोग्राम के हो गए या फिर एमएचडी प्रोग्राम के स्टूडेंट हो गए, तो यहाँ पर आप सब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से ऑप्शन दिया जाएगा और आपको क्या है कि यहाँ पर ग्रुप दिए जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर फाइनेंस मैनेजमेंट का अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो जो भी सब्जेक्ट रहता है इस ग्रुप में वो आपको यहाँ पर अपने आप ही दे दिया जाएगा और सभी जो है कंपलसरी रहेगा। और ऐसे ही यहाँ पर जो आपका सर्विस मैनेजमेंट का है अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो जो भी सब्जेक्ट रहते हैं वो आपको दे दिए जाते हैं। तो आप देख लेना कि आपको यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सब्जेक्ट को अच्छे से सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा, नीचे करेंगे यहाँ पर आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपने जो भी सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है वो यहाँ पर आपको बता दिया जाता है और आपने बुक का कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट किया है वो भी यहाँ पर आपको बता दिया जाता है। फिर आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको फीस के बारे में बताया जाता है कि आपको कितना फीस सबमिट करना होगा, जैसे कि इनका यहाँ पर पैंतालीस सौ रुपये बता रहा है। उसके बाद यहाँ अपडेट कोर्स सिलेक्शन पर क्लिक करके जो आपने सब्जेक्ट को सिलेक्ट किया है इसको आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर चेंज नहीं करना है तो फिर आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट के लिए यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर जो गेटवे टू दिया गया है इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो सिर्फ आपको यहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग का ही ऑप्शन दिया जाएगा।
लेकिन यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन दिया हुआ है पे फीस गेटवे वन, अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो इसमें जो है पेमेंट करने के लिए आपको कई ऑप्शन दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको पेमेंट डिटेल्स बताया जाता है, इसको आप देख लीजिएगा। उसके बाद click here to make payment, इस पर आपको क्लिक करना होगा तो फिर ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप कार्ड के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, वॉलेट के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। अगर कार्ड के माध्यम से करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे कार्ड वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर आप कार्ड का नंबर डालेंगे, एक्सपायरी डेट डालेंगे और यहाँ पर आप जिनके नाम से कार्ड है उनका यहाँ पर नाम डालेंगे, सीवीवी डालेंगे, इस पर टिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको पे पर क्लिक करना होगा। फिर आपके बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा, ओटीपी को डालेंगे, आपका पेमेंट हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपको यूपीआई के माध्यम से पेमेंट करना है तो यहाँ यूपीआई पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्यूआर कोड भी आ जाएगा, इसको आप स्कैन करके डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। इसको स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं या फिर आप यूपीआई का आईडी डालेंगे, फिर पे नाउ पर क्लिक करेंगे, फिर आपका जो भी एप्लीकेशन है उसमें आपको पेमेंट करने का ऑप्शन दे दिया जाता है और यहाँ पर टाइमिंग भी आपको बताया जाता है, इस टाइम से पहले ही आपको पेमेंट करना होगा। इसके अलावा यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग का भी ऑप्शन दिया जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे। अगर आप नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर सभी बैंक का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ से आप डायरेक्टली इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से भी पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो सभी बैंक का आपको ऑप्शन दिया जाता है। बैंक सेलेक्ट करने के बाद आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे, फिर आपको यूजर नेम पासवर्ड डालना होगा, ओटीपी आएगा, ओटीपी को डालेंगे, फिर आपका पेमेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप गेटवे वन का इस्तेमाल कीजिए। यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपको कई ऑप्शन दिए जाते हैं, तो पेमेंट आप यहाँ से आसानी से कर सकते हैं। जैसे ही आप पेमेंट कर देते हैं तो जो आपका री रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो जाता है। और अब बात करते हैं कि जो आपने री रजिस्ट्रेशन किया है इसका एप्लीकेशन फॉर्म आप कैसे और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर आपको री रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको मिल जाएगा re registration history, click here, इस पर आप क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे तो आपको इस तरीके से बताया जाता है। अगर स्टेटस में यहाँ पर सबमिटेड लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब यह है कि जो आपका री रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो चुका है। और अगर यहाँ पर न्यू एप्लीकेशन लिखा हुआ आता है तो इसका मतलब यह है कि जो फीस है वो आपने सबमिट नहीं किया है या फिर आपका फीस सबमिट नहीं हुआ है। फीस आपका जैसे सबमिट हो जाता है तो यहाँ प्रिंट का ऑप्शन आपको दिया जाता है, इस बार प्रिंट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपका सभी डिटेल आ जाएगा। यहाँ प्रिंट वाले ऑप्शन पर आप फिर से क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर आपका ये एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। प्रिंट करने के लिए यहाँ प्रिंट पर आप क्लिक करेंगे और इसको आप कोई एक नाम दे दीजिए जिस नाम से आप सेव करना चाहते हैं। फिर आप सेव पर क्लिक करेंगे तो जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है आपके डिवाइस में सक्सेसफुली सेव हो जाएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे दिया हुआ है। साथ ही में आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।